हेलो दोस्तों, क्या आपके बाल भी बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं? क्या आप परेशान हैं अपने झड़ते बालों से और आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं? आपको ऐसा लग रहा है कि आपके बाल इतने ज़्यादा झड़ रहे हैं कि एक दिन आप गंजे हो जाएंगे? तो don't worry. काले, लंबे, घने और मोटे बाल सभी की ख्वाहिश होती है, सभी को अच्छे लगते हैं। दोस्तों, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं, ऐसे बाल घनघनाते हुए आप सभी के ऐसे बाल होंगे। बशर्ते आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। वीडियो अच्छा लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना है, साथ में एक बेल आइकन है उसे प्रेस करना है और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो मेक श्योर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, मुझे काफ़ी टाइम, काफ़ी समय से कमेंट आ रहे थे कि हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं। काफ़ी टाइम से आप लोग मुझसे पूछ रहे थे कि दी कोई ऐसी रेमेडी शेयर कीजिए जो इंस्टेंटली हमारे Hair fall को कंट्रोल करे, बट मैं रेमेडी आपके साथ शेयर नहीं कर पा रही थी क्योंकि मेरे घर में फंक्शन था, मेरी कज़न सिस्टर की शादी थी, तो मैं उसमें बिज़ी थी और मैं कोई रेमेडी शेयर नहीं कर पा रही थी। ठीक है, आज मुझे टाइम मिला तो मैंने सोचा कि आज ये रेमेडी आपके साथ शेयर करनी ही करनी है। दोस्तों, आज मैं ऐसी रेमेडी आपके साथ शेयर करूँगी ना जो आप लोगों की लेंथ को बूस्ट करेगी, आपकी ग्रोथ को बूस्ट करेगी, साथ ही साथ आपके Hair fall को कंट्रोल करेगी, हेयर ब्रेकेज को कंट्रोल करेगी और आपकी लेंथ को ऊपर से लेके नीचे तक एक साथ बना देगी। दोस्तों, अगर आपको Hair fall की प्रॉब्लम है तो उसे तो फिक्स करेगी, साथ ही साथ अगर हेयर ब्रेकेज की प्रॉब्लम है, आपके बाल बीच में से टूट रहे हैं तो ये उसे भी फिक्स करेगी। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए दो मीडियम साइज़ की प्याज। आप देख सकते हैं दो मीडियम साइज़ के अनियन मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। अनियन जो है इसमें भरपूर मात्रा में सल्फ़र होता है जो कि हमारे बालों को काला, मोटा, घना, लंबा करने के साथ साथ हमारे बालों की लेंथ को बूस्ट करता है, ग्रोथ को बूस्ट करता है, हमारे बाल की ग्रोथ को चार गुना तेज़ी से बढ़ा देता है। प्याज के अंदर सल्फ़र होता है जिसकी वजह से आपकी आंखों में आंसू आते हैं, आप सभी रोते हैं। तो ये इतना पावरफुल इसके अंदर एक इंग्रेडिएंट होता है, एक तत्व होता है जो आपके बालों की ग्रोथ को बूस्ट करता है। प्याज के साथ साथ प्याज के छिलके भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं। अगर आप चाहते हैं तो मेरे चैनल पर काफ़ी सारी रेमेडीज़ मैंने अनियन पील के ऊपर काफ़ी सारी डाली हुई हैं, अगर आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई नई रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने दो अनियन ले लिए हैं और दोनों को अच्छे से मैं रफली चॉप कर लूँगी। कोई बहुत अच्छा सा डिज़ाइन से इनको कट करने की ज़रूरत नहीं है, रफली चॉप कर लीजिए, जैसे भी आपको अच्छा लगे, छोटा मोटा बड़ा जैसे मर्जी आप इसे कट कर सकते हैं। कट करने के बाद आप देख सकते हैं मैंने इसे कट करके रख लिया है। और अब चाहिए हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट हमें, जो कि है एलोवेरा जेल। दोस्तों, एलोवेरा जेल जो है आपके बालों के अंदर एक गज़ब की साइन लेकर आता है। आप ये एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी से भरपूर होता है। तो अगर आपकी स्किन पर या फिर आपकी स्कल्प पर कोई एंटीबैक अगर आपकी स्कल्प पर कोई बैक्टीरियल प्रॉब्लम है या फिर इन्फेक्शन है तो ये उससे फाइट करता है, उसे ट्रीट करता है, उसे फिक्स करता है। ठीक है, साथ ही साथ आपके बालों की ग्रोथ को बूस्ट करता है, आपके बालों में शाइन लेकर आता है, आपकी बालों की ग्रोथ को फास्ट कर देता है। अगर आपके बालों की ग्रोथ एक जगह पर आकर रुक गई है ना कहीं, आपकी बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, एक जगह आकर कहीं रुक गई है, तो ये उसे बूस्ट करता है और आपके बालों की ग्रोथ को तेज़ कर देता है, ठीक है। एलोवेरा के बारे में बहुत बार बता चुकी हूँ, बहुत बार आप सभी के साथ शेयर कर चुकी हूँ। और एक बात मैं बता दूँ आपको, ये मत आप सोचना कि मैं मतलब आप लोगों को वीडियो में अपने ऊपर कोई चीज़ अप्लाई करके नहीं दिखाती हूँ, इसका बिल्कुल भी मतलब नहीं है। मैं कोई भी चीज़ अप्लाई बनाती हूँ या शेयर करती हूँ आप सभी के साथ, वो मैं खुद अप्लाई करती हूँ अपने बालों पर भी और अपने फेस पर भी। बस एक कंडीशन है कि मैं अपने आ, फेस पर आपको अप्लाई करके नहीं दिखा सकती हूँ, तो प्लीज़ इस चीज़ को आप समझिए और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। काफ़ी टाइम हो गया मुझे आपके साथ जुड़े हुए, बट मुझे वो रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है। कभी-कभी मुझे बहुत ज़्यादा निराशा भी होती है, लेकिन आप सभी का प्यार और कमेंट मुझे रोक देते हैं और मेरी निराशा को मेरी प्रशंसा में बदल देते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है आप सभी के साथ अपने विचार और अपनी वीडियो शेयर करना। दोस्तों, वीडियो एडिट सॉरी शूट करने से लेके पोस्ट करने तक का सबसे बेहतरीन जो टाइम मैं आप लोगों को बताऊं, वो मेरा ये होता है कि मैं जब आप लोगों के साथ बातें करती हूँ, मैं अपने आप को भूल जाती हूँ और अपने बारे में अपनी चीज़ों को आपके साथ शेयर करने लगती हूँ। तो ये बिल्कुल आप मत समझिएगा कि मैं अपने बालों पर या अपनी फेस पर आपको कोई चीज़ अप्लाई करके नहीं दिखाती हूँ। ट्रस्ट मी, मैं ये सारी चीज़ें खुद इस्तेमाल करती हूँ जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, बट एक कंडीशन है, सो प्लीज़ आप उसे समझ समझिए और प्लीज़ do support. और if you like my video please do like share and subscribe to my channel. और आगे देखिए आपको ये रेमेडी कैसे बनानी है। मैं बहुत सारी बातें करती हूँ, अगर मैं बातें करने लगी ना तो बहुत सारी बातें करने लगती हूँ। तो फोकस करते हैं हम अपनी रेमेडी के ऊपर। तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा को पीसेस में कट कर लिया है। अगर आप चाहें तो डायरेक्टली इसे कट कर ले, बिना कट किए। मैंने यहाँ पर इसको पील ऑफ नहीं किया है, आप ध्यान दीजिए, मैंने यहाँ पर इसको पील ऑफ नहीं किया है। बिना इसको पील के, बिना इसका छिलका उतारे हम इसे प्याज के साथ अच्छे से पीस लेंगे, इसका एक पेस्ट बना लेंगे, ठीक है। आप चाहें तो ये काम ग्रेटर की हेल्प से भी कर सकते हैं, क्योंकि आपको इसका बहुत अच्छा सा, दोनों चीज़ों का बहुत अच्छा सा जूस चाहिए, ठीक है। तो अगर आप चाहें तो ग्रेटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप चाहें तो ग्राइंडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो आपको सूटेबल होता है वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। दोनों ही चीज़ें आपकी बालों की ग्रोथ को बूस्ट करती है, दोनों ही चीज़ें आपके बालों के लेंथ को बूस्ट करती है, आपके बालों में गज़ब की शाइन लेकर आती है। आपके बालों की जो Hair fall की प्रॉब्लम है, अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो आपके बालों की लेंथ को बूस्ट करेगी और आपके बालों के झड़ने को दो से तीन बार के यूज़ में ही ये ख़त्म कर देगी। अगर आप लोग इसे इक्कीस दिन इस्तेमाल कर लेंगे ना तो ट्रस्ट में गारंटी देती हूँ मैं आपको इस चीज़ की कि आपके बालों का झड़ना बिल्कुल रुक जाएगा और ऐसा लगेगा आपको कि हमारे बाल कभी झड़े ही नहीं थे, क्योंकि आपके बालों में थिकनेस भी प्रोवाइड करेगी, ठीक है। अच्छा सा पेस्ट बनाने के बाद हम इन सारी चीज़ों को अब छान लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर इसका जूस चाहिए। दोस्तों, अगर आप कंफर्टेबल हैं कि आप पेस्ट बनाकर इसे अपने बालों में लगा लें और आप कुछ भी वेस्ट नहीं करना चाहते तो आप ये पेस्ट भी अपने बालों में लगा सकते हैं। लेकिन कुछ लोग जो है कंफर्टेबल नहीं होते हैं, कुछ इसके पार्टिकल्स होते हैं जो बालों में फंसने लगते हैं तो वो उन्हें पसंद नहीं आता। तो मैं इस रेमेडी को आपको छान कर भी दिखा रही हूँ, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसे छान कर इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी कोई भी मसला नहीं है। ये सिर्फ अपने ऊपर है, आप जिस तरह से कंफर्टेबल हैं उस तरह से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। मैंने पता है क्या किया था, मैंने ये सारा जूस तो इसका छान लिया था, ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि अब ये मैंने जूस तो आपको छान के दिखा दिया, अब ये मेरा वेस्ट हो जाएगा सारा सामान। लेकिन मैंने पता है क्या किया, मैंने इसका एक ऑयल तैयार किया है जो कि मेरे जो कि आपको आगे वाली इस वीडियो में नज़र आएगा। मैंने एक वीडियो भी आपके साथ शेयर किया है, आगे मैंने एक वीडियो शेयर किया, उसमें मैंने जो भी बचा हुआ मेरा पोर्शन था उससे मैंने हेयर ऑयल बनाकर आपके साथ शेयर किया है। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो उस वीडियो को आप चेकआउट कर लेना कि बचे हुए पोर्शन से आप हेयर ऑयल कैसे बना सकते हैं। अब मैं इस जो हमने इसका जूस सेपरेट किया है ना, अब हम इसके अंदर विटामिन ई की कैप्सूल ऐड कर देंगे। अगर आपके पास विटामिन ई की कैप्सूल नहीं है तो आप यहाँ पर एक चम्मच कोकोनट ऑयल या फिर बादाम का तेल भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आपके पास जैतून का तेल यानी कि ऑलिव ऑयल है तो उससे बेहतर तो कुछ भी नहीं है। अगर आपके पास वो है तो आप वो ऐड कर दीजिए। मैं मेरे पास ही विटामिन ई की कैप्सूल थी तो मैंने तीन से चार विटामिन ई की कैप्सूल इसके अंदर ऐड कर दी। अब ये हमारा सीरम हो चुका है तैयार। आपने क्या करना है, अपने हेयर्स को अच्छे से वॉश करना है। अगर आपने दोपहर में अपने हेयर्स को वॉश किया है या मॉर्निंग में वॉश किया है तो आप इसे दोपहर में अप्लाई कर लीजिए और इसे पूरे दिन अपने हेयर्स के अंदर छोड़ दीजिए, पूरी रात अपने हेयर्स के अंदर छोड़ दीजिए और सुबह उठकर आप इसे अपने बालों को धो लीजिए। अगर आप रात में इसे इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप अपने रात में पूरी रात इसे अपने बालों में छोड़ दीजिए और सुबह उठकर अपने बालों को आप धो सकते हैं। कहने का मतलब है तकरीबन 12 से 13 घंटे ये अपने बालों के अंदर रहना चाहिए, तभी ये अपना काम आपको ज़बरदस्त तरीके से करके दिखाएगा। लेकिन अगर आप, आपके पास टाइम नहीं है तो आप तीन से चार घंटे नहाने से पहले इसे अप्लाई कर लीजिए, उसके बाद अपने बालों को वॉश कर दीजिए, ठीक है। बहुत ही गज़ब की रेमेडी, बहुत अमेजिंग रेमेडी है। अगर रेमेडी पसंद आए या मेरी इन्फॉर्मेशन या फिर मेरी वीडियो इतनी सी भी मेहनत पसंद आए आपको तो मेक श्योर वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में एक बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से कुछ नया और मज़ेदार लेकर। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए, अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.